Hello students, IB technical classes के अंदर आप सबका स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग फीडिंग पोस्ट के बारे में समझेंगे। तो इससे पहले का जो लेक्चर था, क्लास था, इसके अंदर हम लोग सब स्टेशन की बात किया था और उससे पहले हम लोग सेक्शन की बात किया था, ठीक है। तो आई होप सारी चीज़ आपको याद होगी। तो सेम सिस्टमेटिक तोड़ तोड़ के हम लोग समझ रहे हैं। एक्चुअली ये सारा डायग्राम एक साथ मिल के कंबाइंड रहता है। अगर हम ओवरऑल पूरे सिस्टम की यानी इलेक्ट्रिफिकेशन की बात करें तो सब एक साथ मिला हुआ होता है, लेकिन हम लोग ईजिली वे में समझने के लिए अलग-अलग समझ रहे हैं। पहले हम लोग अलग से सेक्शन क्या होता है उसको समझा, और फिर हम लोग सब स्टेशन किस तरह से काम करता है यानी T S S traction sub station किस तरह से काम करता है वो समझा, और अब हम लोग क्या समझेंगे, फीडिंग पोस्ट किसको कहते हैं और इसके अंदर कौन-कौन सा इक्विपमेंट लगा हुआ होता है उसको समझेंगे। तो जब हम लोग टीएसएस की बात किया था तो वहाँ पर हम लोग सप्लाई को देखा था कि हमारे पास 132 केवी सप्लाई आती है और वहाँ पर ट्रांसफार्मर लगा के हम लोग क्या करते हैं उसको 25 केवी के अंदर स्टेप डाउन कर लेते हैं। और ये भी हम लोग देखा था टीएसएस के अंदर कि हम लोग दो-दो ट्रांसफार्मर लगाते हैं, जहाँ पर एक आपका मेन ट्रांसफार्मर होता है और दूसरा हम लोग स्टैंड बाई ट्रांसफार्मर रखते हैं। यानी अगर हमारे पास पहला वाला ट्रांसफार्मर अगर काम नहीं करेगा तो हम लोग दूसरे ट्रांसफार्मर यानी स्टैंड बाई ट्रांसफार्मर की सहायता से हम लोग काम लेंगे, ठीक है। तो ये तो हम लोग का टीएसएस से रिलेटेड बात हो गई। अब हम लोग टीएसएस जो बनाते हैं ट्रैक्शन सब स्टेशन, ये रेलवे ट्रैक से थोड़ा दूर होता है। कितना दूर होता है? तो लगभग 2 किलोमीटर के रेंज में होता है, 2 किलोमीटर के आसपास होता है, लेकिन बिल्कुल ट्रैक से यानी पटरी से सटा हुआ नहीं होता है। तो हम लोग वहाँ टीएसएस से क्या करेंगे, सप्लाई लाएंगे। जो हमारी 25 केवी की लाइन है उस 25 केवी को कहाँ पर लाएंगे हम लोग, ट्रैक के बिल्कुल नज़दीक लाएंगे और वहाँ पर लाकर एक हम लोग पोस्ट बनाएंगे, यानी एक ऐसा जगह बनाएंगे जहाँ पर इलेक्ट्रिकल सप्लाई 25 केवी की सप्लाई देंगे और वहाँ पर कुछ और इक्विपमेंट लगाएंगे हम लोग। और उसके बाद क्या करेंगे, आपकी जो सप्लाई होगी उसको हम लोग इलेक्ट्रिफिकेशन के लिए देंगे, यानी ट्रैक के ऊपर जो आपकी सप्लाई OHE सिस्टम है वहाँ पर हम लोग इलेक्ट्रिकल सप्लाई देंगे। तो आइए डायग्राम के माध्यम से समझते हैं किस तरह से हम लोग का फीडिंग पोस्ट काम करता है और कौन-कौन सा इक्विपमेंट लगा हुआ होता है। तो अब देखिए फ्रॉम 25 केवी टीएसएस सब स्टेशन लिखा हुआ है, लेकिन आपको क्या समझना, टीएसएस की बात हो रही है, ट्रैक्शन सब स्टेशन की, क्योंकि टीएसएस का मतलब कितना, 25 केवी एसी सप्लाई सिंगल फेज आ रही है आपके पास। तो अब दो सप्लाई आपको दिख रहा है, तो दो सप्लाई मतलब इसका सिंगल फेज जो है वो एक पॉजिटिव एक निगेटिव इस तरह नहीं है, दोनों आपका फेज वायर दोनों पॉजिटिव वायर हो, और जो आपका न्यूट्रल है वो क्या किया हुआ है, अर्थ किया हुआ है। तो अब दोनों में से आपको याद होगा, इससे पहले वाला डायग्राम आप इमेज कीजिए, याद कीजिए कि हम लोग क्या किए थे, दो ट्रांसफार्मर लगाए हुए थे। एक को हम लोग मेन ट्रांसफार्मर मान रहे थे और दूसरे को हम लोग स्टैंड बाई ट्रांसफार्मर मान रहे थे। यानी अगर पहला वाला ट्रांसफार्मर आपका काम नहीं कर रहा है या हमको उसके अंदर कुछ मेंटेनेंस का काम करना है, उसके ऑयल को चेंज करना है या और अदर काम करना है, तो हम लोग क्या करेंगे, पहले वाले ट्रांसफार्मर को ऑफ कर देंगे और दूसरे से हम लोग सप्लाई देंगे। दोनों की रेटिंग सेम होती है, लेकिन हम लोग एक क्या रखते हैं, बैकअप के लिए रखते हैं कि यदि हमको ज़रूरत पड़े तो हम दूसरे से भी काम ले सकें, ताकि कंटिन्यूअस सप्लाई हम क्या कर सकें, सिस्टम के अंदर इलेक्ट्रिफिकेशन के लिए हम लोग कंटिन्यूअस सप्लाई दे सकें। तो ये वही दो सप्लाई है जो आपका टीएसएस से आ रहा है। तो आपको याद होगा कि हमारे पास क्या करते, एक ही ट्रांसफार्मर काम करता है, दूसरा आपका ऑफ रहता है नॉर्मल कंडीशन में। तो आपका जो दो सप्लाई है दोनों एक साथ काम नहीं कर रहा होगा। हम मान लेते हैं कि ये वाला आपका मेन ट्रांसफार्मर से आ रहा था और दूसरा आपका क्या आ रहा है, बैकअप ट्रांसफार्मर या स्टैंड बाई ट्रांसफार्मर से। तो ये तो मान लेंगे कि ऑफ है क्योंकि ये वाला का भी हमको काम नहीं है। ये तो हमारा तब काम करेगा जब हमारा मेन ट्रांसफार्मर आपका क्या होगा, सप्लाई उसकी ऑफ करके उसको मेंटेनेंस का काम करेंगे, तब ये वाला सब सेक्शन के अंदर इस वाले वायर के अंदर आपकी सप्लाई आएगी। तो अभी एक ही मेरे पास सप्लाई आ रहा है क्योंकि मेन ट्रांसफार्मर से हमारे पास एक ही वायर कनेक्टेड है और दूसरे को हम लोग क्या किए, इसके साथ जो ट्रांसफार्मर कनेक्ट है वो अभी क्या है, बैकअप के लिए हम लोग छोड़े हुए उसको। तो अब देखिए हमारे पास जो सप्लाई आई यहाँ पर, तो ये वाला आपका मेन सप्लाई है, ये आपका स्टैंड बाई के लिए, तो इसको हम लोग ऑफ समझते हैं और इसको क्या समझिए आप, सप्लाई यहाँ से आ रही। तो आप क्या किए हुआ, जैसे सारा आपका जो इक्विपमेंट था उसको हम क्लोज करेंगे। यहाँ पर सर्किट ब्रेकर लगा हुआ है और ये क्या लगा हुआ आपका आइसोलेटर लगा हुआ है और इसके साथ आपका क्या है, जो ट्रैक है यानी जिसको इलेक्ट्रीफाइड करना है, दो ट्रैक को हमने देखा है, एक अप ट्रैक और दूसरा डाउन ट्रैक। ये कोई ज़रूरी नहीं दो ही ट्रैक हो, दो से ज़्यादा भी हो सकता है। यानी आप देखिएगा कहीं कहीं पर तीन ट्रैक है, चार ट्रैक है, तो रेलवे स्टेशन पर जब पहुंचिएगा तो ज़्यादा रहता है, ठीक है। जिस तरह से अभी गया के अंदर देखिएगा तो नौ दस प्लेटफार्म है और सब इलेक्ट्रीफाइड है। तो यहाँ से पैरेलल कनेक्शन हम लोग करते हैं और नंबर ऑफ क्या कर सकते हैं हम लोग, ट्रैक को इलेक्ट्रीफाइड कर सकते हैं। लेकिन आसानी से समझने के लिए हम लोग क्या किए, दो ट्रैक कंसीडर करते हैं हर जगह पर, एक को मानते हैं अप ट्रैक और दूसरे को डाउन, डाउन ट्रैक, यानी एक तरफ से ट्रेन जाएगा दूसरी तरफ से ट्रेन आने के लिए। तो ये वाली सप्लाई मान के यहाँ रहे 25 केवी की लाइन आई है, single phase positive wire run कर रहा है, फेज वायर आपका रन कर रहा है। तो ये वाला वायर को लाया और लाकर कहाँ कनेक्ट कर दिया हम लोग, ये आपका बस पे कनेक्ट कर दिया। ये क्या है आपका 25 केवी बस है, ठीक है, ये आपका 25 केवी बस है।
और ये 25 केवी बस को हम लोग क्या किए हुए हैं, आपको मालूम होगा बस कपलर, सॉरी बस बार का क्या काम होता है। बस बार क्या है, एक ऐसा कंडक्टर है जहाँ पर नंबर ऑफ इनकमिंग और नंबर ऑफ आउटगोइंग को हम लोग कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या है, एक इनकमिंग हम लोग ला रहे हैं, दूसरा वाला तो अभी बंद है, एक इनकमिंग है और दो आउटगोइंग यहाँ पर दिखा रहे हैं। सिमिलरली यहाँ पर कितना है और दो आउटगोइंग हम लोग दिखा रहे हैं, तो टोटल आउटगोइंग कितना हो गया, चार आउटगोइंग हो गया। और यहाँ पर क्या है, एक आपका दो, सिर्फ एक इनकमिंग है और चार आउटगोइंग है। लेकिन ये वाला पोर्शन का हम बाद में बात करेंगे, पहले इसको समझिए। तो अब यहाँ से सप्लाई आ गई, इस सप्लाई को कहाँ पर लाया हम लोग, इस बस बार पर लाए। ये बस बार कितना है, 25 केवी का बस बार है। और इससे हम लोग क्या किए हुए हैं, दो इनकमिंग सॉरी दो आउटगोइंग को कनेक्ट किए हुए हैं। एक किसको कर रहा है, यहाँ से आपका कनेक्शन हम लोग लिया और कनेक्शन लेके किसको दे दिया है, अप वाला जो ट्रैक था उसको। और ये कहाँ पर जो पटरी बिछा हुआ उसकी बात नहीं कर रहे हैं, पटरी के ऊपर जो कंडक्टर है, तार है, OHE सिस्टम है, वो वाला OHE यहाँ पर दिखाया गया है। यानी ऊपर में जो कंडक्टर बिछा हुआ है, एक पहला कंडक्टर ये है, पहला ट्रैक के ऊपर का कंडक्टर, और ये दूसरा ट्रैक होगा नीचे, और उसके ऊपर जो कंडक्टर बिछा हुआ है उस कंडक्टर को यहाँ पर दिखाया गया। ठीक है, तो दो ट्रैक इलेक्ट्रीफाइड हमको करना है। तो एक पहला वाला कनेक्शन करके हम पहला अप ट्रैक को इलेक्ट्रीफाइड कर दिया और सेम बस से कनेक्ट करके क्या कर दिया, दूसरे वाले हम लोग ट्रैक को इलेक्ट्रीफाइड कर दिया। तो दोनों आपका काम कर रहा है। एक आपका पहला वाला को हम लोग इसके सहायता से, बस आपका जो बस बार है उसकी सहायता से पहले वाले अप को भी इलेक्ट्रीफाइड कर दिया, और जो दूसरा आपका OHE सिस्टम था डाउन वाला ट्रैक के लिए, उसको भी हम लोग कनेक्शन लेके क्या कर दिया, इलेक्ट्रीफाइड कर दिया, और यहाँ पर सप्लाई आ जाएगी। आ रहा समझ में? तो ये आपका बस बार है, इस बस बार से आप दो है हम यहाँ पर दिखाए हुए हैं, दो की जगह आप तीन या चार भी दिखा सकते हैं। तो नंबर ऑफ क्या कर सकते हैं आप, ट्रैक को इलेक्ट्रीफाइड कर सकते हैं इस बस बार की सहायता से। तो ये बस बार हो गया। अब यहाँ पर देखिए क्या लगा हुआ है, बस कपलर लगा हुआ है। ठीक है, अच्छा यहाँ पर भी इक्विपमेंट देख लिए, यहाँ पर इस साइड में हमने जो इधर इक्विपमेंट है वही इक्विपमेंट यहाँ पर भी लगा हुआ है। तो ऊपर में आपका क्या है, आइसोलेटिंग स्विच है, और यहाँ पर क्या लगा हुआ है, इंटरप्टर है। अब देखिए पहले वाला जितना भी सब स्टेशन की बात किया था, चाहे वो ट्रांसमिशन का फोर्थ सेमेस्टर में हो और या आपका अभी तक टीएसएस में, अभी कहीं भी हम लोग इंटरप्टर की बात नहीं किया था। एक इक्विपमेंट अब यहाँ पर हम लोग यूज़ कर रहे हैं, कहाँ पर, फीडिंग पोस्ट में। याद रखना है इंटरप्टर जो यूज़ होगा वो कहाँ पर हम लोग कर रहे हैं, फीडिंग पोस्ट के अंदर। और कितना इंटरप्टर लगाए हुए, चार चार इंटरप्टर लगाए हुए हम लोग। इस इंटरप्टर का काम क्या है, नाम से पता चला, इंटरप्ट करना, रोकना, किसको, करंट को। ठीक है, तो अब जो हमारे पास ये आइसोलेटर भी स्विच होता है, इंटरप्टर भी स्विच होता है। इंटरप्टर के साथ भी देखिए स्विच लगा हुआ है। तो आइसोलेटर और इंटरप्टर में थोड़ा सा अंतर है। क्या अंतर है कि आइसोलेटर जो होता है वो आपका इसके लिए आर्क क्वेंचिंग मीडियम कोई नहीं होता है, यानी ये एयर इसके जो आपका ऑपरेट करेगा वो कहाँ पर होगा, एयर के अंदर, यानी ऊपर एयर खुला हुआ नॉर्मल ये स्विच है और ऑपरेट कर रहा है। लेकिन ये जो आपका इंटरप्टर है ये एक ऐसा स्विच है जिसके अंदर क्या भरा हुआ था, ऑयल भरा है, तेल भरा हुआ होता है, ठीक है। तो अब इस स्विच के अंदर तेल भर देने से क्या होगा, इसका आर्क को जो ख़त्म करने की क्षमता है वो बढ़ जाती है, ठीक है। यानी आर्क क्वेंचिंग प्रॉपर्टी आपको मालूम होगा, सर्किट ब्रेकर के अंदर पढ़ा होगा आप लोग, अगर नहीं भी मालूम है तो आर्क की बात फिर से हम लोग करेंगे स्विच गियर के अंदर भी और आगे सर्किट ब्रेकर इसके अंदर भी हम लोग बात करेंगे। तो आपका जो आर्क प्रोड्यूस यानी ओपन होते समय जो आयोनाइज्ड हो जाता है मीडियम, उस माध्यम को बंद करने रोकने के लिए इंटरप्ट हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर ऑयल को भर देते हैं और ऑयल रहने से आपका जो आर्क प्रोड्यूस होता है वो आर्क बुझ जाता है। तो नॉर्मल ये भी स्विच है और ये भी स्विच है, लेकिन इस स्विच की खासियत ये है कि ये जो स्विच है इसके अंदर हम लोग क्या भरा रहेगा, ऑयल भरा रहेगा। तो अब इससे हमको फ़ायदा क्या मिल जाता है, जो नॉर्मल स्विच होता है आइसोलेटिंग स्विच, इसको हम लोग लोड कंडीशन में ऑपरेट नहीं करा सकते, क्योंकि लोड पे ऑपरेट कराइएगा तो क्या होगा, स्पार्क प्रोड्यूस होगा, आर्क प्रोड्यूस होगा। लेकिन ये जो इंटरप्टर है, इस इंटरप्टर को हम लोग क्या कर सकते हैं, आपका लोड कंडीशन में हम लोग ऑपरेट करा सकते हैं। आ रहा समझ में दोनों में फ़र्क, ये नो लोड कंडीशन पर ऑलवेज काम करेगा और इसको हम लोग लोड कंडीशन पर भी ऑपरेट कराएंगे, हमको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन ये सर्किट ब्रेकर नहीं है। अब ये भी याद रखिए, सर्किट ब्रेकर और इंटरप्टर में क्या अंतर है। या सर्किट ब्रेकर में भी मीडियम दिया हुआ होता है, ऑयल होगा, एस एफ सिक्स हो सकता है या आपका वैक्यूम हो सकता है, कुछ भी आर्क बुझाने के लिए। तो हमारे पास सर्किट ब्रेकर और इंटरप्टर में अंतर है। ये सर्किट ब्रेकर क्या करेगा, आपका फॉल्ट कंडीशन में काम करेगा, यानी ये आपका क्या है, ए, इसके साथ रिले लगा हुआ होता है, लेकिन इंटरप्टर के साथ रिले लगा हुआ नहीं होता है, यानी ये फॉल्ट कंडीशन में काम नहीं करेगा। जब आपको मेंटेनेंस करना होगा तो आप लोड कंडीशन में ऑपरेट करा सकते हैं। तो ये आपका नॉर्मल स्विच है, लेकिन आइसोलेटिंग से आपका अच्छा स्विच है, क्योंकि आइसोलेटर जो है वो नो लोड कंडीशन में काम करेगा और जबकि इंटरप्टर लोड कंडीशन में काम करेगा, ठीक है। इसके अलावा इंटरप्टर को हम लोग स्विचिंग यानी रिमोट कंट्रोल भी प्रोवाइड करते हैं, यानी कहीं पर स्विच लगा दी, वहाँ पर स्विच या सिग्नल इस तरह से भेज के हम क्या कर सकते हैं, इंटरप्टर को ऑपरेट करा सकते हैं। जबकि इसको आपको ऑलवेज क्या करना होगा, मैनुअली ऑपरेट कराना होगा। इसके अंदर दोनों ऑप्शन होता है, इंटरप्टर के अंदर मैनुअली भी ऑपरेट करा सकते हैं या रिमोट कंट्रोल से भी आप इसको ऑपरेट करा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी हमने क्या लगा हुआ है, यानी इस सप्लाई, इस बस से पहले 25 केवी का सर्किट ब्रेकर लगा हुआ है और इसके बाद जो OHE सिस्टम के पास आ रहा है ट्रैक को इलेक्ट्रीफाइड करने के लिए सप्लाई, तो उससे पहले यहाँ पर भी आइसोलेटर भी लगा हुआ है दोनों साइड और इंटरप्टर भी लगा हुआ है। यहाँ पर भी आइसोलेटर लगा हुआ है और इंटरप्टर लगा हुआ है। अच्छा, ये भी आप पूछ सकते हैं कि जब हमारे पास यहाँ पर सर्किट ब्रेकर है ये आइसोलेटर है ये, तो फिर इंटरप्टर हम लोग क्यों लगा रहे हैं? तो सिंपल इसका आंसर है मोर प्रिकॉशन के लिए। यानी आप देखिएगा ज्वेलरी यानी कि आपका जो जेवर का दुकान होता है गोल्ड का आपका, तो वहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, मोर प्रिकॉशन, यानी आपका लॉक भी लगा दिया, बढ़िया सा ताला भी मारते हैं हम लोग, सीसीटीवी कैमरा भी लगाते हैं, सिक्योरिटी गार्ड को भी रखते हैं और जो है अच्छा आपका मजबूत टाइप का कुत्ता को भी रखते हैं। तो इस प्रकार मोर सिक्योरिटी हम लोग प्रोवाइड करते हैं। तो इसी तरह हम लोग का क्योंकि अब रेलवे ट्रैक को इलेक्ट्रीफाइड किया तो हम लोग को बहुत ज़्यादा यहाँ पर क्या चाहिए, कंटिन्यूटी चाहिए, रिलायबिलिटी चाहिए। तो उसके लिए हम लोग मोर जो प्रिकॉशन के लिए हम लोग नंबर ऑफ इक्विपमेंट लगाए हुए हैं ताकि हम लोग अच्छे से मेंटेनेंस कर पाएँ, अच्छे से हमारे पास रिलायबिलिटी हमको अच्छी मिल सके। इसीलिए आपका मोर प्रिकॉशन के लिए या मोर प्रोटेक्शन के लिए हम लोग number of protecting device system के अंदर लगाते हैं। तो आपका यहाँ पर भी इंटरप्टर लगा हुआ और यहाँ पर भी इंटरप्टर लगा हुआ। पहले जो अप ट्रैक है उसके लिए भी इंटरप्टर है, दूसरा जो ट्रैक है डाउन ट्रैक उसके लिए भी इंटरप्टर है, ठीक है। अब ये वाला पोर्शन समझिए, दो पोर्शन यहाँ पर बन गया है, एक को हम लोग ये आप फर्स्ट साइड कर सकते हैं, दूसरा सेकंड साइड हो गया। तो अब क्या है, यहाँ पर बीच में क्या किए हुए हम लोग बस कपलर लगाए हुए। इस बस कपलर का काम क्या है, ये नॉर्मल कंडीशन में आपका ऑन, ये आप क्लोज रहेगा। इसका मतलब ये वाली ट्रैक से जो सप्लाई आ रही थी, ये तो आपका अभी ऑफ है मान के चलिए बंद है, यहाँ से सप्लाई आ रही थी तो ये वाला इनफ है। यानी इस अब ये वाला इंटरप्टर ये इसका भी कोई काम नहीं है क्योंकि ये वाला तो यहाँ से सप्लाई ही नहीं आ रही, ये वाला ट्रांसफार्मर अभी ऑफ है इसके साथ लगा हुआ, तो ये वाला भी इंटरप्टर का हमको काम नहीं है। तो ये बस कपलर से इसका सहायता क्या है कि यहाँ से ये दोनों जो ट्रैक है यहाँ से सप्लाई आई तो यहाँ से सप्लाई क्या हो जाएगी, आगे हो जाएगी। इसी प्रकार ये आपको बस कपलर लगा दिया तो यहाँ से सप्लाई आगे चली गई। तो अब अगर आप चाहिएगा कि ये वाला इंटरप्टर सेक्शन को ऑफ करके हम क्या करें, यहाँ से ये वाला जो अप वाला ट्रैक है, मान के चलिए अप ट्रैक है, ये वाला आप अप ट्रैक को क्या करना चाह रहे हैं, यहाँ से सप्लाई ना देकर क्या करना चाह रहे हैं, यहाँ से सप्लाई देना चाह रहे हैं। तो आप बस कपलर को क्लोज कर दीजिएगा और ये वाला इंटरप्टर को क्लोज कीजिएगा आप यहाँ से सप्लाई। तो अब इसकी सहायता से भी आप क्या कर सकते हैं, इसको सप्लाई दे सकते हैं। आर एस एन में, यानी यहाँ से पोर्शन ये वाला इंटरप्टर मान के चलिए हमको काम नहीं लेना है अभी, इसको हम लोग ओपन कर देना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से सप्लाई इस वाले इंटरप्टर से होते हुए भी सप्लाई दे सकते हैं। सिमिलरली इसको क्लोज कर देंगे तो आप डाउन वाले ट्रैक को भी यहाँ से सप्लाई दे सकते हैं। यानी पॉसिबिलिटी थोड़ा बढ़ गई, यहाँ से भी पॉसिबिलिटी बन गई सप्लाई देने की और यहाँ से भी सप्लाई की।
अब एक चीज़ और समझिए, बीच में जो हमारे पास बस कपलर ओपन कर दिया, यहाँ पर हम क्या लगाए हुए हैं, इंसुलेटेड ओवरलैप लगाए हुए हैं। ये क्या होता है इसके बारे में डिटेल में आगे हम लोग को पढ़ना है। एक सिंपल ओवरलैप होता है और दूसरा आपका इंसुलेटेड ओवरलैप होता है। इन दोनों में थोड़ा सा अंतर, अभी सिर्फ इंसुलेटेड ओवरलैप के बारे में आपको बताते हैं कि यहाँ पर एक प्रकार का क्या है, स्विच ही है छोटा सा, ठीक है। तो इस सहायता से क्या है कि आप जब चाहें ये वाला पोर्शन को अलग कर सकते हैं और ये वाला पोर्शन को अलग कर सकते हैं। इससे फ़ायदा क्या होगा, यदि आपको मान के चलिए मेंटेनेंस करना यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ पर आप चाह रहे हैं कि सप्लाई कंटिन्यूअस यानी इधर ट्रेन चलती रहे, तो आप क्या कर सकते हैं, ये वाला पोर्शन यानी इसको स्विच को क्या कर देंगे, ये जो इंसुलेटेड ओवरलैप है यहाँ पर इसको ओपन आप करा देंगे तो यहाँ से सप्लाई कट हो गई। अब इस वाले ट्रैक में सप्लाई है तो यहाँ पर ट्रेन आराम से चलेगा और यहाँ पर आप मेंटेनेंस का काम कर सकते हैं। लेकिन नॉर्मल कंडीशन में ये क्या कर रहता है, क्लोज रहता है, ठीक है। तो क्लोज है तो जैसे सप्लाई दिया पूरा यहाँ से यहाँ तक सप्लाई चली गई। लेकिन आप जैसे चाह रहे हैं कि यहाँ पर सप्लाई हम ये वाला पोर्शन को अलग कर दे तो क्या करना होगा, आप इसको इंटरप्टर को ओपन कर दीजिए, सॉरी यहाँ पर इंसुलेटेड ओवरलैप लगा हुआ है, यानी इस वाले स्विच के सहायता से आप इसको ओपन कर दीजिएगा, इसको ओपन कर दीजिएगा और बस कपलर आपका क्लोज करके क्या कर दीजिएगा, यहाँ से सप्लाई दे दीजिएगा इस वाले सेक्शन से, तो आपका इधर क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिफिकेशन का काम हो जाएगा और ये वाला आपका सप्लाई कट हो जाएगा। यानी आप एक तरह से क्या कर रहे हैं, मोर आपको चांसेस आपको मिल रहा है ताकि आप जिस पोर्शन को चाह रहे हैं, इधर चाह रहे हैं आप क्लोज करना तो इधर भी क्लोज कर सकते हैं, इधर चाह रहे हैं ऑन रखना तो इधर भी ऑन रख सकते हैं। आप चाह रहे हैं कि पूरा एक ही साथ आपका सप्लाई मिलता रहे तो आप इसको क्लोज कर दीजिए, यहाँ भी क्लोज कर दीजिए, तो आपका क्या हो जाएगा, पूरा ट्रैक इलेक्ट्रीफाइड हो जाएगा एक ही बार में। और जनरली जो आपका नॉर्मल कंडीशन है उसमें ये वाला क्या रहेगा, क्लोज रहेगा, यानी आप जैसे ये वाला इंटरप्टर से होता हुआ सप्लाई दे दीजिएगा तो आपका पूरा ट्रैक क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रीफाइड हो जाएगा। अगर मेंटेनेंस का काम करना है तो इधर से सप्लाई कट कर दीजिए, इसको ओपन कर दीजिए और यहाँ से सप्लाई देके ये वाला माध्यम से आप क्या कर सकते हैं, सप्लाई कंटिन्यू दे सकते हैं। तो आपका इस तरह से क्या हो गया, मोर चांसेस सप्लाई। घर के अंदर भी देखिए बहुत जगह पर स्विच लगा होता है, एक मेन स्विच लगा हुआ है, उसके बाद आपका पूरा घर के अंदर जो है उसके अंदर भी आपका जो पूरा बोर्ड होता है उसमें भी फ्यूज़ लगा हुआ है, उसके साथ एक तो हम लोग एमसीबी लगा देते हैं। इसके अलावा अलग अलग इक्विपमेंट के साथ भी स्विच लगा हुआ है। तो इससे क्या होता है, आप जिस आप चाह रहे हैं पूरे घर का सप्लाई बंद करना तो आप मेन स्विच जाके बंद कर दीजिए, आप चाह रहे हैं मेरे सिर्फ कमरे का सप्लाई बंद हो बाकी दूसरे कमरे में सप्लाई, तो आपने रूम का क्या कर दिया, एमसीबी को आप ऑफ कर दीजिए। तो और चाह रहे हैं कि कोई एक सिर्फ पंखा को या बल्ब को बंद करे तो उसके साथ स्विच लगा हुआ है। तो इस तरह से क्या हो जाता है, आपका जो आप मेंटेनेंस का काम करना चाह रहे हैं किसी इक्विपमेंट के साथ, तो आप उस स्विच को क्लोज करके पंखा को चेंज करना, पंखा में कनेक्शन करना, तो पंखा का स्विच को आप क्लोज ऑफ कीजिएगा, ये नहीं कि पूरे घर ही की सप्लाई को बंद कर दिए। तो उससे क्या हो जाएगा आपका इस तरह से मोर जगह पर अलग अलग स्विच लगा देने से, यानी मोर इंटरप्टर, आइसोलेटर, आपका इंसुलेटेड ओवरलैप और आपका बस कपलर, इस तरह से कर देने से क्या हो जाता है, आप जिस सेक्शन में मेंटेनेंस का काम करना चाहेंगे वहाँ पर मेंटेनेंस का काम कीजिएगा, बाकी जगह पर सप्लाई कंटिन्यूअस चलती रहेगी, आपका ट्रेन चलता रहेगा, वहाँ पर कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगा। अगर मान के चलिए हमको कट करना है तो मेन यहीं से सप्लाई कट कर देंगे तो एक ही बार में सब बंद हो जाएगा। तो हमको ऐसा करने से दिक्कत क्या है कि आपका पूरा जो ट्रैक है वो डिस्टर्ब हो जाएगा, इसीलिए यहाँ से सप्लाई कंटिन्यूअस रखेंगे हम। हम चाह रहे हैं कि इधर सप्लाई आपका इधर मान के चलिए ऑन रखना चाह रहे हैं, इधर ऑफ रखना चाह रहे हैं, तो क्या कर देंगे, यहाँ पर से यहाँ वाला स्विच को ओपन करा देंगे, ये सारा स्विच ओपन कर देंगे तो इधर आपका बंद हो जाएगा, इधर सप्लाई चलता रहेगा। तो जैसा आपको मन है इस तरह का आप लोग पॉसिबिलिटी कर सकते हैं। ठीक है, ये सारी बात हो गई। एक इक्विपमेंट यहाँ पर अलग से हमने लगाया है, इस इक्विपमेंट का फीडिंग पोस्ट के अंदर लगा हुआ होता है, इसको क्या कहा जाता है, ऑक्सिलरी ट्रांसफार्मर। तो एक तो आप देख रहे हैं मेन ट्रांसफार्मर लगा हुआ होता है टीएसएस से, जहां पर क्या होता है 132 केवी को क्या किया जाता है 25 केवी के अंदर हम लोग बदलते हैं, और यही 25 केवी आपका क्या होता है इलेक्ट्रिफिकेशन के लिए काम आता है, यानी ऊपर में जो आपका सप्लाई जा रहा है वहाँ पर 25 केवी की लाइन रन करती है। तो अब देखिए बस बार जो था, इस बस बार से दो ट्रैक को इलेक्ट्रिफिकेशन चला गया। इसी बस बार से सप्लाई लेकर हम लोग क्या करते हैं 25 केवी की सप्लाई जो है एक ट्रांसफार्मर को देते हैं, और इस ट्रांसफार्मर का नाम क्या है, ऑक्सिलरी ट्रांसफार्मर। और इसकी जो वोल्टेज रेटिंग होगी वो क्या होगी, आपका इसका प्राइमरी साइड 25 केवी मिलेगा क्योंकि 25 केवी आ रहा है, और सेकेंडरी साइड कितना मिल जाएगा, सिंगल फेज 230 वोल्ट्स, यानी 25,000 वोल्ट को हम लोग किस में कर देंगे, 230 वोल्ट्स के अंदर कन्वर्ट कर देंगे, स्टेप डाउन कर देंगे। और यही 230 वोल्ट्स आपका क्या होगा, सिंपल जो आपका यानी बल्ब पंखा चलाना है वो वाला सप्लाई के लिए हम लोग यहाँ से 230 वोल्ट सप्लाई देंगे। अलग से हमको कुछ ऐसा नहीं कि ट्रांसमिशन इसके लिए अलग से हम लोग 230 वोल्ट्स लेने के लिए अलग से फिर आपको सब स्टेशन बनाना पड़ेगा, अलग से वहाँ सप्लाई लाने पड़ेगा, तो उसके लिए ऑलरेडी मेरे पास सप्लाई आ रही है टीएसएस से, उसी सप्लाई को हम लोग क्या कर लिया, 25 केवी को टू टू थर्टी वोल्ट्स के अंदर कन्वर्ट कर लिया है स्टेप डाउन, और इस 230 वोल्ट्स को हम लोग क्या करेंगे, आपका जो बल्ब पंखा है लगा हुआ उन सारी चीज़ों को हम लोग सप्लाई देंगे। इसके अलावा इस सप्लाई, इस ट्रांसफार्मर से जो सप्लाई है लाइटिंग, यानी आप देख रहे होंगे बल्ब लगा हुआ होता है, यानी सिग्नल के लिए हम लोग अलग अलग जगह पर ग्रीन येलो बल्ब लगाते हैं, उसको भी क्या करते हैं यहीं से हम लोग सप्लाई देते हैं। उसके लिए 25,000 वोल्ट ज़रूरत नहीं होता है, कम सप्लाई की ज़रूरत होती है। यही 230 वोल्ट्स क्या होगा आपका सप्लाई जाएगा और आपका सारा जो है सिग्नलिंग का जो काम होगा वो आपका सिग्नलिंग का काम होगा। इसके अलावा बाकी आपका जो नॉर्मल प्लेटफॉर्म पर ये जगह जगह पर बल्ब पंखा लगा होता है, उसके लिए हम लोग इस 230 वोल्ट सप्लाई का उपयोग करेंगे। ठीक है, ये सारी बात हो गई। और क्या लगाए हुए हम लोग, इलेक्ट्रीफाइड ट्रैक, यानी ये दो जो ट्रैक आपको दिख रहा है इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रीफाइड ट्रैक बोलेंगे, क्योंकि आप क्या करते हैं यहाँ से लाकर इसको इलेक्ट्रिकल सप्लाई दे दिया है और ये जो ट्रैक तैयार हो गया इलेक्ट्रीफाइड तैयार, इलेक्ट्रीफाइड ट्रैक कहलाएगा, क्योंकि जो पटरी बिछा हुआ है इस पटरी के ऊपर क्या है, ये कंडक्टर हमने बिछा दी है, इस कंडक्टर के अंदर सप्लाई दे दिया और सप्लाई की वैल्यू कितना है, 25 K V single phase AC supply. अब इसको ट्रांसफ़र, ये आपका जो OHE सिस्टम है यानी कंडक्टर लगा हुआ 25 के वी हायर वोल्टेज है, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, प्रोटेक्शन के लिए लाइटनिंग का उपयोग, लाइटनिंग अरेस्टर लगाएंगे। तो पहले भी आप पढ़ चुके होंगे लाइटनिंग अरेस्टर क्या करता है, आप जैसे ही इस कंडक्टर पर क्या होगा, लाइटनिंग इफेक्ट होगा यानी बिजली गिरेगा, तो ये इसको लाइटनिंग अरेस्टर क्या करेगा, उसको ऑब्जर्व करेगा, कैच करेगा, अरेस्ट करेगा और अरेस्ट करके क्या कर देगा, इसको अर्थ कर देगा, ग्राउंड कर देगा। तो लाइटनिंग अरेस्टर आपका इक्विपमेंट को और OHE सिस्टम को प्रोटेक्ट करने के लिए, प्रोटेक्शन पर्पस के लिए हम लोग लाइटनिंग अरेस्टर लगाते हैं जगह जगह पर। ठीक है, तो लाइटनिंग अरेस्टर इधर भी दिखाया गया, उस साइड भी दिखाया गया, तो जगह जगह पर लाइटनिंग अरेस्टर लगाया जाता है ताकि अगर लाइटनिंग इफेक्ट हो जाए, लाइटनिंग बिजली गिर जाए तो उसको अरेस्ट करके अर्थ कर दे, ग्राउंड कर दे और जो OHE सिस्टम है वो OHE सिस्टम आपका क्या हो जाए, प्रोटेक्ट हो जाए। तो इस तरह से हम लोग फीडिंग पोस्ट समझा और देख रहे होंगे ये पूरा कंप्लीट जो अरेंजमेंट है, यहाँ से लेकर आपका सर्किट ब्रेकर हो गया, इंटरप्टर हो गया, आपका बस कपलर, ये सारा पूरा जो व्यवस्था है उस सारे को क्या कहा जाएगा, फीडिंग पोस्ट कहा जाएगा। और ये जो फीडिंग पोस्ट होता है वो ट्रैक के यानी जो पटरी है उसके बिल्कुल करीब होता है, उसके बिल्कुल नज़दीक होता है, जबकि जो सब स्टेशन है वो आपका लगभग 2 किलोमीटर दूर होता है और वहाँ से सप्लाई फीडिंग पोस्ट तक आती है। ठीक है, अब यहाँ से क्या हो गया, आपका ट्रैक इलेक्ट्रीफाइड हो गया और आपका सप्लाई सिस्टम कंटिन्यूअस यहाँ से जाएगा। तो ये पूरा आपका फीडिंग पोस्ट से रिलेटेड बात हो गई। आई होप सारी चीज़ आपको समझ में आई होगी। Thank you.